Brought to you by Tecno Spark twenty series smartphones.
I'm superhuman.
Rajasthan के लोकसभा के महारण में हुई cp joshi की एंट्री। जी हां, rajasthan congress की छठी लिस्ट शुक्रवार को जारी कर दी गई है, जिनमें दो नेताओं को मैदान में उतारा है। ब्राह्मण कार्ड पर फोकस करते हुए पार्टी ने cp joshi को भीलवाड़ा से टिकट दिया है। उम्मीदवार damodar gurjar को राजसमंद शिफ्ट किया है। आपको बता दें कि इससे पहले राजसमंद से सुदर्शन रावत को मौका मिला था और उन्होंने साफ तौर पर चुनाव लड़ने से ही इनकार किया था, जिसके बाद अब भीलवाड़ा और राजसमंद सीट पर आखिरकार कांग्रेस ने बड़ा उलटफेर किया है। दरअसल भीलवाड़ा लोकसभा सीट पर विरोध के चलते damodar gurjar का टिकट राजसमंद शिफ्ट किया है, जबकि भीलवाड़ा लोकसभा सीट पर ब्राह्मण चेहरे को सेट करते हुए कांग्रेस ने अपने दिग्गज पूर्व विधानसभा अध्यक्ष cp joshi को चुनावी मैदान में उतारा है, जिसके बाद अब लोकसभा के महारण में सियासी तपिश बढ़ चुकी है। चलिए अब आपको ये भी बता देते हैं कि आखिरकार भीलवाड़ा के प्रत्याशी डॉक्टर cp joshi है कौन। cp joshi Congress के वरिष्ठ नेताओं में से एक है। डॉक्टर cp joshi ब्राह्मण चेहरा है। डॉक्टर cp joshi पांच बार विधायक और एक बार सांसद रह चुके हैं। cp joshi विधानसभा के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। यू पी ए के दूसरे कार्यकाल में केंद्रीय मंत्री तक रह चुके हैं। जोशी सी डब्ल्यू सी के मेंबर भी रहे हैं। और चलिए अब आपको ये भी बता देते हैं कि आखिरकार कौन है राजसमंद से उम्मीदवार damodar gurjar. damodar gurjar पुलिस अधिकारी रहे हैं। जयपुर में स्कूल कॉलेज चलाते हैं। damodar gurjar गुर्जर जाति से है। गहलोत सरकार में देवनारायण बोर्ड के मेंबर भी रहे हैं। देव एजुकेशन सोसाइटी के अध्यक्ष भी हैं। तो वहीं दूसरी तरफ कहीं ना कहीं अब कांग्रेस के सामने सबसे बड़ी चुनौती ब्राह्मण उम्मीदवार को सेट करने की थी। जयपुर के पूर्व प्रत्याशी सुनील शर्मा के टिकट कटने के बाद बीजेपी कांग्रेस को लगातार जमकर घेर रही थी और ब्राह्मणों में गुस्सा भी देखने को मिल रहा था। ऐसे में कांग्रेस ने ब्राह्मण चेहरे के तौर पर cp joshi को भीलवाड़ा लोकसभा सीट पर उतारा है, जिसके बाद बीजेपी के लिए कहीं न कहीं मुश्किलें अब बढ़ सकती है। ब्यूरो रिपोर्ट, rajasthan tak.